हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम भारतीय साक्ष्य अधिनियम को देखेंगे, इसके MCQs को सॉल्व करेंगे और यह इस सीरीज का तीसरा पार्ट है। इसके पहले हमने दो पार्ट में इसके सौ प्रश्नों को सॉल्व किया है और अभी तक हम धारा बाईस तक के जो प्रावधान हैं उनको सॉल्व किए हैं। क्योंकि यह बहुत ही important MCQs है तो इसलिए आप इसके प्रत्येक MCQs को ध्यानपूर्वक हल करें और अगर साथ में आप बेयर एक्ट रखते हैं तो ये सारी जो बातें हम इसमें बताई गई हैं और साथ साथ में जो MCQs हैं, प्रश्न हैं, वो आपको क्लियर होते जाएंगे, कंठस्थ होते जाएंगे और परीक्षा में एक बेहतर एक्यूरेसी आपको मिल सकेगी। तो आप इस प्रकार के वीडियो को प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अभी तक आपने इसको कोशिश कीजिए कि इसको आप ज्वाइन भी कीजिए, क्योंकि उससे हमें और भी जो कंटेंट है उसको आपको प्रोवाइड कराने में एक मोटिवेशन मिलेगा और इस दिशा में हम बेहतर प्रयास कर पाएंगे। तो इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पर आपको आईपीसी, सीआरपीसी और अन्य जो विधियां हैं, टीपीए है, कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके जो MCQs के रूप में वीडियो मिल जाएंगे, जिसके द्वारा आप जो है अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर आप मेंस की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। उसके लिए हम जो चैनल पर आपको नंबर दिया गया है उसके माध्यम से आप व्हाट्सएप के माध्यम से अपनी राय उसमें बता सकते हैं। और अभी जल्दी ही हम इसकी जो क्लासें हैं वो शुरू करने वाले हैं। तो आइए इस तीसरे पार्ट को हल करते हैं और यहाँ देखते हैं कि MCQs जो है वह परीक्षा के लिहाज से किस प्रकार से इंपॉर्टेंट हैं। इसमें क्वेश्चन है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम की कौन सी धारा वह केवल सिविल मामलों से संबंधित है। तो केवल सिविल मामलों से संबंधित जो धारा है वह धारा तेईस है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये कई बार यहाँ पर पूछा भी गया है परीक्षाओं में। तो यहाँ पर जो तेईस के प्रावधान हैं उसमें क्या कहा गया है, उसमें यह बात बताई गई है कि सिविल मामलों में कोई भी स्वीकृति सुसंगत नहीं है यदि वह इस अभिव्यक्त शर्त पर की जाती है कि उसका साक्ष्य नहीं दिया जाएगा। अर्थात सिविल मामले में अगर कोई स्वीकृति जो है इस आधार पर की जाती है, दो आधार हैं यहाँ कि आपको हम स्वीकृति तो कर रहे हैं लेकिन हमारी स्वीकृति का जो उपयोग है आप कहीं कर नहीं सकते। और दूसरी बात यहाँ पर यह बताई गई है कि ऐसी परिस्थितियों में ऐसी स्वीकृति की जाती है जिससे न्यायालय अनुमान कर सके कि जो पक्षकार हैं वह इस बात के लिए सहमत हो गए हैं कि उनका साक्ष्य नहीं दिया जाएगा। तो अगर इस प्रकार की स्वीकृति की जाती है तो ऐसी जो स्वीकृति क्या होगी, वह सुसंगत नहीं होगी। लेकिन अगर यही क्रिमिनल मामले में किया गया होता तो ऐसी जो स्वीकृति होती है क्या होती, सुसंगत हो सकती थी। तो इसमें जो है धारा तेईस दीवानी मामलों से संबंधित जो स्वीकृति है वह सुसंगत नहीं है। कब सुसंगत नहीं है, तो वही बातें जो हमने बताया कि वह स्पष्ट शर्त पर की जाती है कि उसका साक्ष्य के रूप में प्रयोग नहीं किया जाएगा, या ऐसी परिस्थितियों में की जाती है कि न्यायालय यह अनुमान लगा लेता है कि पक्षकार इस बात पर सहमत हो गए हैं कि उनका साक्ष्य नहीं दिया जाएगा। अगर इन दोनों कंडीशन में वो ऐसी जो स्वीकृति है वह की जाती है तो वह क्या होगी, सुसंगत नहीं होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिना किसी पूर्व धारणा से जारी किए गए संदेश या प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले संसूचना भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत संरक्षित है? तो यह जो है दो प्रकार से यहाँ पर प्रश्न पूछ लिया जाता है। पहला कि बिना किसी पूर्व धारणा से जारी किए गए संदेश, तो यह किस धारा के अंतर्गत संरक्षित है? तो यह धारा तेईस के अंतर्गत संरक्षित है। दूसरा यह पूछ लिया जाता है कि प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना संसूचना यह किस धारा के अंतर्गत संरक्षित है? तो यह भी धारा है, तो तेईस के अंतर्गत संरक्षित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्वीकृति की परिभाषा भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत दी गई है? तो संस्वीकृति की परिभाषा भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किसी भी धारा के अंतर्गत नहीं दी गई है, अर्थात इसकी परिभाषा जो है पूरे evidence act के अंतर्गत कहीं दी नहीं गई है, बल्कि इसके बारे में जो है वह धारा 24 और 25 आगे जो है बताया गया है कि संस्वीकृति कब की जा सकती है, किन परिस्थितियों में की जा सकती है, लेकिन जो है इसकी परिभाषा कहीं नहीं दी गई है। तो संस्वीकृति की परिभाषा चूंकि कहीं दी नहीं गई है evidence act में, तो इसकी परिभाषा सबसे पहले स्टीफन ने दिया। स्टीफन ने क्या इसकी परिभाषा दिया कि संस्वीकृति किसी भी समय एक व्यक्ति जिस पर किसी अपराध का आरोप है उसके द्वारा की गई एक स्वीकृति है जो यह कथन करता है कि उसने अपराध किया है या जिससे यह सुझाव मिलता है कि उसने अपराध किया है। तो यहाँ पर स्टीफन की जो परिभाषा है मेंस के लिए यह बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके स्टीफन की परिभाषा और पाकला नारायण स्वामी बनाम एम्परर के मामले में जो लॉर्ड एटकिन ने जो है ये परिभाषा दिया। तो दो परिभाषाएं जो है आपको यहाँ पर याद रखना चाहिए। तो सबसे पहले स्टीफन ने कहा कि संस्वीकृति क्या है, एक ऐसी स्वीकृति है जिसे कोई अपराध करने वाला व्यक्ति वह अपने अपराध को स्वीकार करता है। अर्थात अगर कोई व्यक्ति अपने अपराध को स्वीकार कर लेता है कि उसने अपराध किया है तो वह क्या है, संस्वीकृति है। लेकिन इस परिभाषा को भारतीय साक्ष्य अधिनियम के प्रयोजनों के लिए जो है स्वीकार नहीं किया गया। और पाकला नारायण स्वामी बनाम एम्परर का जो मामला था, इसमें जो जज थे लॉर्ड एटकिन, इन्होंने नई परिभाषा दिया क्या कि कोई स्वीकृति तब संस्वीकृत होती है जबकि अभियुक्त अपने आरोप को स्वीकार करे या कम से कम उन तत्वों को स्वीकार कर ले जिससे अपराध का गठन होता है। और दूसरी बात इसमें यह बताई गई कि गंभीर और निश्चायक रूप से फंसाने वाली जो स्वीकृति है वह संस्वीकृति नहीं है। अर्थात जो स्वीकृति है उसका जो कथन है वह मिश्रित प्रकृति का है, उसका कुछ भाग जो है वह अभियुक्त को अपराध में फंसाता है और कुछ भाग उसको बरी कर देता है। तो ऐसी जो संस्वीकृति है वह क्या होगी, सुसंगत नहीं होगी, बल्कि उसको पूरी तरह से जो है या तो स्वीकार होना चाहिए या अस्वीकार होना चाहिए। अब इसी जो परिभाषा थी जो पलविंदर पाकला नारायण स्वामी के मामले में दी गई थी, तो भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने पलविंदर कौर बनाम पंजाब राज्य के मामले में स्वीकार कर लिया या उसकी पुष्टि कर दिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई संस्वीकृत है, कोई संस्वीकृति कब सुसंगत नहीं होती है? तो संस्वीकृति कब सुसंगत होगी कब नहीं होगी, तो इसके बारे में जो प्रावधान हमने बताया कि 24, 25, 26 और 27 तक के जो है वहां पे बताया गया है। तो इसके अंतर्गत हम देखेंगे विकल्प को पुलिस अधिकारी की अभिरक्षा में किंतु मजिस्ट्रेट की साक्षात उपस्थिति में अगर किया जाता है तो यह क्या होगा, सुसंगत होगा। किस धारा के अंतर्गत? तो यह धारा 26 के अंतर्गत सुसंगत होगा। दूसरा है कि मजिस्ट्रेट के समक्ष की जाने पर जिससे यह कहा जाए कि उसने अपराध स्वीकार किया तो उसको छोड़ दिया जाएगा, तो ऐसी जो संस्वीकृति है वह क्यों, यह क्या होगी, सुसंगत नहीं होगी। इसलिए सुसंगत नहीं होगी क्योंकि जो मजिस्ट्रेट होता है वह एक प्राधिकारवान व्यक्ति है और उसने जो है वहां पर यह लालच दिया है उसको कि अगर तुमने जो है अपने अपराध को स्वीकार किया तो तुमको छोड़ दिया जाएगा। तो ऐसा जो लालच है या वचन दे करके अगर कोई संस्वीकृति प्राप्त की जाती है तो यह धारा 24 के अंतर्गत आती है और इसलिए जो है यह सुसंगत नहीं होती। और इसके अलावा जबकि वह नशे में था या उससे किसी तथ्य का पता चलता है, अगर इन दोनों मामले में कोई संस्वीकृति की जाती है तो वह सुसंगत होगी। लेकिन मजिस्ट्रेट के द्वारा, चूंकि मजिस्ट्रेट प्राधिकारवान व्यक्ति है और वह कोई धमकी या वचन दे करके अगर कोई संस्वीकृति प्राप्त करता है तो ऐसी जो संस्वीकृति होगी वह सुसंगत नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा निर्णय है जो कि प्राधिकारवान व्यक्ति के समक्ष संस्वीकृति से संबंधित है? तो प्राधिकारवान व्यक्ति के समक्ष अगर कोई संस्वीकृति की जाती है तो इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण केस है वह कौन सा है? तो यह प्यारेलाल भार्गव बनाम राजस्थान राज्य का मामला है। और इस मामले में निर्णय क्या दिया गया? तो इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि किसी संस्वीकृति को विसंगत बनाने के लिए यही पर्याप्त है कि उसके बारे में प्रतीत होता है कि वह उत्प्रेरणा, धमकी या वचन आदि के द्वारा प्राप्त की गई थी, चाहे इस बात का सबूत न मिले कि वह उत्प्रेरणा जो है अभियुक्त तक पहुंची थी या नहीं पहुंची थी। अर्थात अगर किसी व्यक्ति ने धमकी दिया, भले अभियुक्त की अनुपस्थिति में धमकी दिया हो कि ऐसी जो अपराध है वह स्वीकार किया जाना चाहिए, अन्यथा इसका परिणाम बुरा होगा, या कोई लालच दे करके किया जाए तो ऐसी जो संस्वीकृति है वह सुसंगत नहीं होगी। तो प्यारे लाल भार्गव का जो मामला है यह इसके संदर्भ में महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपराध करने के बाद पुलिस के पास जाता है, संस्वीकृति करता है और अन्य सूचना देता है, तो यह जो संस्वीकृति है वह कि इसका क्या प्रभाव होगा, यह सुसंगत होगी या नहीं होगी? तो धारा 25 जो है स्पष्ट रूप से कहती है कि पुलिस अधिकारी से की गई जो संस्वीकृति है वह सुसंगत नहीं होती है, उसको साबित नहीं किया जा सकता है। तो इसमें जो है यह पुलिस अधिकारी से की जा रही है तो वह धारा 25 के अंतर्गत आएगी, इसलिए यह सुसंगत नहीं होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिस अभिरक्षा में किसी व्यक्ति के द्वारा की गई संस्वीकृति सुसंगत होगी यदि वह की गई है। तो इसको हम धारा 26 से कोरिलेट करेंगे। तो धारा 26 के अंतर्गत जो बताया गया है कि पुलिस कस्टडी में अगर कोई संस्वीकृति की जाती है तो वह तभी सुसंगत होगी जबकि वह मजिस्ट्रेट की साक्षात उपस्थिति में की जाती है। अगर वह मजिस्ट्रेट की साक्षात उपस्थिति में नहीं की जाती तो ऐसी जो संस्वीकृति है वह सुसंगत नहीं होती है। तो अब विकल्प ये आते हैं कि पुलिस अधिकार अभिरक्षा में की गई संस्वीकृति सुसंगत होगी यदि वह की गई है। तो यदि वह मजिस्ट्रेट की साक्षात उपस्थिति में की जाती है तभी वह सुसंगत होगी, अन्यथा वह सुसंगत नहीं होगी। नेक्स्ट है, किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्धारित किया कि पुलिस अधिकारी के समक्ष की गई संस्वीकृति अस्वीकार्य है क्योंकि यह जो है विश्वसनीय नहीं होती है। तो ऐसा निर्णय जो है इंद्र दलाल बनाम हरियाणा राज्य का मामला है, इसी केस में ऐसा जो निर्णय है वह दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मजिस्ट्रेट के समक्ष की गई संस्वीकृति भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत सुसंगत है? तो हमने देखा कि धारा 26 के अंतर्गत बताया गया है कि कोई संस्वीकृति जो मजिस्ट्रेट की साक्षात उपस्थिति में की जाती है तभी वह सुसंगत होगी, अन्यथा नहीं होगी। तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह संस्वीकृति अग्राह्य है जो कि अभियुक्त ने किया है, अर्थात अभियुक्त ने किन परिस्थितियों में कोई संस्वीकृति किया है जो कि अग्राह्य होगी। तो पुलिस अधिकारी की अभिरक्षा में रहते हुए मजिस्ट्रेट से अगर किया जाता है तो यह धारा 26 के अंतर्गत ग्राह्य होगा। दूसरा है कि पुलिस अधिकारी की अभिरक्षा में न रहते हुए मृत मित्र से किया जाता है तो यह क्या होगा, ग्राह्य होगा। पुलिस अधिकारी की अभिरक्षा में रहते हुए एक डॉक्टर से किया जाता है, यह क्या होगा, यह ग्राह्य नहीं होगा, अर्थात अग्राह्य होगा। इसी पर एक प्रॉब्लम कई बार पूछा जाता है कि एक कमरे में मरीज है, वो अपने आप को डॉक्टर को दिखा रहा है और बाहर दरवाजे पर जो है पुलिस खड़ा है, तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर जो मरीज के द्वारा डॉक्टर से संस्वीकृति की जाती है वह क्या होगी, सुसंगत होगी या नहीं होगी। तो यहाँ ध्यान रहे कि ऐसी जो संस्वीकृति है सुसंगत नहीं होगी क्योंकि वह जो व्यक्ति है वह अभी भी पुलिस कस्टडी में है, इसलिए पुलिस कस्टडी में कोई संस्वीकृति तभी सुसंगत हो सकती है जबकि जो अभियुक्त है वह मजिस्ट्रेट की साक्षात उपस्थिति में करता है, अन्यथा वह सुसंगत नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभियुक्त से प्राप्त जानकारी में से कितनी साबित की जा सकेगी? तो इसके लिए हम धारा 27 के प्रावधानों को देखेंगे। धारा 27 जो है इसके संदर्भ में महत्वपूर्ण प्रावधान करती है। तो इसमें क्या बताया गया है कि अभियुक्त से प्राप्त जानकारी में से उतनी ही साबित की जा सकती है जितना कि उसके द्वारा पता चले हुए जो तथ्य हैं वह पता चलते हैं। तो यहाँ पर जो दूसरा है कि कथन का केवल वही भाग जो स्पष्ट रूप से स्वीकृति से संबंधित हो वही उसको साबित किया जा सकता है, पूर्ण कथन साबित नहीं किया जा सकता, इसलिए दूसरा विकल्प सही होगा।
तो अब जो है धारा 27 को जब देखते हैं तो इसके अंतर्गत हम दो तीन बातें देखते हैं कि संस्वीकृति जब 27 के तहत की जाती है, अर्थात एक अभियुक्त है अपना अपराध स्वीकार करता है और उसके अपराध को स्वीकार जब किया जाता है तो उसके स्वीकृति में से कितने भाग को साबित किया जाएगा और कितने भाग को साबित नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर हमने पॉइंट के रूप में इसको देख लिया है। और चूंकि अगर कभी भी आपसे बहुत सारे विकल्प जो है अलग अलग तरीके से बना दें तो आप उसको कैसे हल कर पाएंगे। तो स्वीकृति के जो ग्राह्य कथन है वह कौन कौन से हैं? तो जैसे वह कहता है कि मैंने लाश को एक खोह में रखा है और जाकर के वह लाश को दिखाता है, तो यह जो कथन है क्या होगा? ग्राह्य होगा। लेकिन अगर कहता कि मैंने एक व्यक्ति को मारा है और मार करके लाश को एक खोह में छिपाया है, तो यहाँ पर जो पहला कथन है कि मैंने एक व्यक्ति को मारा है वह जो है ग्राह्य नहीं होगा, बल्कि दूसरा जो कथन है कि मैंने लाश को एक खोह में छिपा दिया है और वह जो लाश है वह बरामद होती है, तो यह कथन क्या होगा? ग्राह्य होगा। दूसरा है कि मृतक के कपड़े एक जगह गाड़ दिए जिसे मैं आपको दिखा सकता हूं, तो दिखाता है तो यह भी ग्राह्य है। मैंने माल अपने खेत में गाड़ दिया है और वहां से वह प्राप्त होता है, यह भी ग्राह्य है। मैंने अफीम को अपनी बैलगाड़ी में जो घर से चार फरलांग पर है वहां पर गाड़ दिया है। मैंने पिस्तौल छत पर छुपा दिया है, मैं वह गड़ासा दिखाऊंगा जो मैंने तालाब में फेंक दिया है। ये जो सभी कथन है वह क्या होंगे? यह ग्राह्य होंगे। लेकिन कौन से कथन है जो कि अग्राह्य होंगे, अर्थात अगर संस्वीकृति की जाती है धारा 27 के तहत तो वह ग्राह्य नहीं होगी। जैसे यह खून से जो लथपथ कपड़े हैं वह मेरे हैं, यह ग्राह्य नहीं होगा क्योंकि यह जांच का विषय है और जब तक इसमें जांच करके स्पष्ट निर्णय नहीं आ जाता कि वह उसी के हैं तब तक उसका जो कथन है वह ग्राह्य नहीं होगा। दूसरा है कि यह वह कुल्हाड़ी है जिससे मैंने मार डाला, अर्थात जिससे मैंने हत्या किया है, तो उसने जो है यह संस्वीकृति कर रहा है तो यह भी जो है ग्राह्य नहीं होगा। मैंने मृतक को मार डाला और उसको जमीन पर फेंक दिया, यह भी ग्राह्य नहीं है। मैंने मृतक को दरिया में फेंक दिया, मैंने अपनी स्त्री को तलवार से घायल किया, तो ये जो सभी जो कथन है वह ग्राह्य नहीं होते हैं, यह क्योंकि इन्वेस्टिगेशन का सब्जेक्ट है, जब तक कि उससे अप्रत्यक्ष जो प्रमाण है वह नहीं निकल जाता तब तक यह जो है ग्राह्य नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिस अधिकारी के सामने की गई संस्वीकृति तभी ग्राह्य होती है, तो कब वह ग्राह्य होती है? पहला विकल्प है कि वह किसी कार्यपालक मजिस्ट्रेट की उपस्थिति में की गई हो, तो कार्यपालक मजिस्ट्रेट की उपस्थिति में की जाती है तो यह जो है ग्राह्य नहीं होगा क्योंकि वह पुलिस अभिरक्षा में होनी चाहिए। दूसरी बात है कि वह सह अभियुक्त के विरुद्ध हो, तो सह अभियुक्त के विरुद्ध अगर है उसकी संस्वीकृति तो वह तभी सुसंगत होगी जबकि वहां पर संयुक्त विचारण हो रहा है। तो यहाँ पर पहला और दूसरा यह दोनों नहीं हो सकते हैं। तीसरा देखते हैं कि अभियुक्त के विरुद्ध उस सीमा तक साबित की जा सकती है जहां तक उससे किन्हीं तथ्यों का पता चलता है, तो यह जो है ग्राह्य होगी धारा 27 के अंतर्गत आने के कारण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिस अधिकारी के समक्ष की गई संस्वीकृति किसी अपराध के अभियुक्त व्यक्ति के विरुद्ध सिद्ध नहीं की जाएगी, ऐसा जो निर्णय है किस केस में दिया गया? तो पुलिस अधिकारी के समक्ष अगर कोई संस्वीकृति की जाती है तो उसे अभियुक्त के विरुद्ध साबित नहीं किया जा सकता। यह निर्णय दिया गया था क्वीन इम्प्रेस बनाम बाबूलाल का केस में। और इसके अलावा जो है संस्वीकृति की परिभाषा दी गई है पाकला नारायण स्वामी के मामले में, और क्वीन इम्प्रेस बनाम अब्दुल्ला के मामले में इशारों के द्वारा संस्वीकृति से संबंधित यहाँ पर प्रावधान निर्णय दिया गया था। नेक्स्ट है, पुलिस अभिरक्षा में एक अभियुक्त बताता है कि वह चाबी जिसके द्वारा उसने तिजोरी खोलकर के चोरी की है अपने घर के आंगन में रखी है, यह सूचना किस सीमा तक साबित की जा सकेगी? तो यह जो जो कथन है उसका वह किस सीमा तक साबित किया जाएगा? तो वह जो है यह जो चौथा विकल्प है कि चाबी को घर में के आंगन में उसने रखा है और वह चाबी बरामद होती है तो वही वह केवल साबित किया जाएगा। और वह जो कहता है कि मैंने तिजोरी खोलकर चोरी किया है तो यह जो दूसरा कथन है यह साबित नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वाद में यह कहा गया था कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 27 इस अधिनियम की धारा 24, 25 और 26 का अपवाद है? तो आपको इसके संदर्भ में या इसके संबंधित तीन केस आपको हमेशा याद रखना चाहिए। धारा 27 से संबंधित जो तीन केस हैं, तो पहला केस तो यही हो गया कि धारा 27 जो है वह 24, 25, 26 का अपवाद है। यह निर्णय दिया गया इनायतुल्लाह बनाम महाराष्ट्र राज्य के मामले में। और दूसरा जो प्रश्न पूछा जाता है कि धारा 27 जो है वह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14 का उल्लंघन करता है, अर्थात अनुच्छेद 14 के उल्लंघन के आधार पर चुनौती दी गई थी। तो वह कौन सा मामला था? तो उत्तर प्रदेश राज्य बनाम देवमन उपाध्याय का मामला था। और एक तीसरा जो मामला पूछा जाता है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 का खंड 3 के तहत के आधार पर भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 27 को किस मामले में चुनौती दी गई थी, तो वह मामला वह मामला था बॉम्बे राज्य बनाम काठी कालू का। तो यहाँ पर आपको तीन जो मामले हैं उनको ध्यान रखना। खैर अभी आगे के प्रश्नों में हम तीनों को देखेंगे। तो इसमें 24, 25 और 26 का अपवाद धारा 27 है, यह बताया गया इनायतुल्लाह बनाम महाराष्ट्र राज्य के मामले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 27 की उपयोगिता विशेष परिस्थितियों में पुलिस अभिरक्षा में अभियुक्त के द्वारा छिपाई गई अपराध से संबंधित वस्तु की जानकारी प्राप्त होना और उसके निर्देशन के अनुसार उससे प्राप्त किया जाना, जिससे अपराध से संबंधित हथियार, कपड़े, आभूषण, मृतक या उसका शव आदि का भी समावेश होता है। तो यह सिद्धांत किस केस में प्रतिपादित किया गया था? तो पुलकुरी कोटैया या पी कोटैया बनाम एम्परर का मामला है, इसी केस में यह सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। अब हम आगे जो है कुछ महत्वपूर्ण केस हैं जो कि धारा 27 पर आधारित हैं, इन सभी केस को एक स्थान पर देख लेंगे।
तो पुलकुरी कोटैया बनाम एम्परर का मामला उन्नीस सौ सैंतालीस का है, यह भी धारा 27 से संबंधित है। उत्तर प्रदेश राज्य बनाम देवमन उपाध्याय का मामला, इनरी कामाक्षी का मामला, स्टेट ऑफ पंजाब बनाम गुरनाम सिंह, स्टेट बनाम अब्दुल हाफिज, हाफिज अमीन बनाम स्टेट, मोहम्मद इनायतुल्लाह बनाम महाराष्ट्र राज्य, स्टेट बनाम राम अवतार का मामला। इसी प्रकार से जो है काठी कालू औघड़ का मामला है या देवमन उपाध्याय का मामला या इसी के साथ साथ आपका इनायतुल्लाह का मामला, ये सभी जो मामले हैं यह धारा 27 पर आधारित हैं। तो इनको हमने एक स्थान पर इसलिए आपको दिया, दिया है ताकि जो है आपको एक स्थान पर अगर ये रहेगा तो ये ध्यान रखना आसान होगा, इसको याद करना आसान होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकरण में धारा 27 की संवैधानिकता जो है वैध ठहराया गया? धारा 27 को अनुच्छेद 14 के आधार पर, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14 के आधार पर चुनौती दी गई थी। किस केस में? तो देवमन उपाध्याय का मामला था। इसी केस में जो है अनुच्छेद 14 के आधार पर धारा 27 को चुनौती दी गई थी, जिसमें इसको संवैधानिक या वैध घोषित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वाद में भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 27 की संवैधानिकता को संविधान के अनुच्छेद 20 खंड 3 के उल्लंघन के आधार पर चुनौती दी गई थी? तो यह स्टेट ऑफ बॉम्बे अर्थात बॉम्बे राज्य बनाम काठी कालू का मामला है, इसी मामले में चुनौती दी गई थी। नेक्स्ट है, ब्रेन मैपिंग एवं नार्को एनालिसिस से प्राप्त सूचना साक्ष्य अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत सुसंगत है? यह धारा 27 के अंतर्गत सुसंगत होता है। अब धारा 27 के अंतर्गत क्यों सुसंगत होता है? क्योंकि ब्रेन मैपिंग और नार्को एनालिसिस से क्या होता है कि किसी व्यक्ति की शरीर से कोई सूचना प्राप्त की जाती है। तो धारा 27 का प्रावधान क्या कहता है कि अभियुक्त से कोई जानकारी अगर प्राप्त की जाती है तो वह जानकारी जितना प्राप्त की जाती है वहां तक उसको साबित किया जा सकेगा। तो इसी के अंतर्गत जो है ब्रेन मैपिंग है, नार्को एनालिसिस है, डीएनए टेस्ट है, ये सब इसी के अंतर्गत किए जाते हैं इसी धारा के तहत। हालांकि इस पर एक महत्वपूर्ण केस है, उसको हम आगे देखेंगे, आ, उसका नाम है सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य। तो इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि यह जो है अगर इस प्रकार से कोई साक्ष्य प्राप्त किया जाता है, अर्थात नार्को एनालिसिस, डीएनए या ब्रेन मैपिंग के माध्यम से धारा 27 के तहत अगर कोई साक्ष्य प्राप्त किया जाता है तो उसको प्रत्यक्ष साक्ष्य नहीं माना जाएगा, बल्कि उसको परिस्थितिजन्य साक्ष्य माना जाएगा। तो आपको यह बात जरूर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि यह अलग से प्रश्न पूछ लिया जा सकता है कि इस प्रकार का जो साक्ष्य है वह किस प्रकार का साक्ष्य होगा, तो वह परिस्थितिजन्य साक्ष्य होता है। और दूसरी बात यह है कि वहां पर जो जिस व्यक्ति की ब्रेन मैपिंग की जा रही है, डीएनए टेस्ट किया जा रहा है, उसकी सहमति जरूरी है। उसकी सहमति के बिना ऐसी कोई जांच नहीं की जा सकती है। अस्वैच्छिक सहमति या दबाव के अधीन अगर किया जाता है और उससे कोई सूचना प्राप्त होती है तो वह सुसंगत नहीं प्रदान किया जा सकता, अर्थात वह सुसंगत नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा क्योंकि वह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 का खंड 3 और अनुच्छेद 21 का जो है उल्लंघन करता है। तो आपको सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य और इसका डिसीजन, यह भारतीय संविधान के संदर्भ में और भारतीय साक्ष्य अधिनियम के संदर्भ में, दोनों ही संदर्भ में यह प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन है, इसको आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, कौन सा वाद है जो संस्वीकृति से संबंधित नहीं है? तो इसमें से संस्वीकृति से संबंधित जो केस है, कोटैया बनाम किंग एम्परर, उत्तर प्रदेश राज्य बनाम देवमन उपाध्याय, जिसमें क्या है कि अनुच्छेद 14 के आधार पर धारा 27 को चुनौती दी गई थी। बंबई राज्य बनाम काठी कालू का मामला है, जिसमें 20 खंड 3 के आधार पर जो है धारा 27 को चुनौती दी गई थी। तो यह जो तीनों मामले हैं यह संस्वीकृति से संबंधित हैं, लेकिन एमसी वर्गीज बनाम पोनेन का जो केस है यह संस्वीकृति से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट है, इसमें सुमेलित करने के लिए, तो इसमें जो चारों विकल्प हैं ये सुमेलित हैं। इसमें क्या बताया गया है, कुछ प्रावधान हैं उससे संबंधित केस हैं। तो उत्प्रेरणा, धमकी तथा वचन के द्वारा कार्य संस्वीकृति, इससे संबंधित जो केस है वह प्यारे लाल भार्गव बनाम राजस्थान राज्य का है और इससे संबंधित जो प्रावधान है धारा 24 के अंतर्गत दिया गया है। कस्टम अधिकारी के समक्ष संस्वीकृति यह पंजाब राज्य बनाम बरकत राम का केस है। अभियुक्त की जो एफआईआर है अर्थात प्रथम सूचना रिपोर्ट है, उसके माध्यम से अगर कोई संस्वीकृति होती है तो उससे संबंधित जो केस है वह अघनु नगेसिया बनाम राज या ए नगेसिया के नाम से भी पूछा जाता है। और पुलिस हिरासत में दिए गए बयान के अनुसरण में तथ्य की खोज जो है, इससे संबंधित जो केस है वह बंबई राज बनाम काठी कालू अवघड़ का मामला है। नेक्स्ट नेक्स्ट है, किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्धारित किया कि न्यायालय के लिए यह आवश्यक है वह किसी संस्वीकृति को पूरी तरह से स्वीकार करे? तो वह ऐसा नहीं कर सकता है कि केवल अभियोगात्मक हिस्से को ही स्वीकार कर ले और निर्देशात्मक निर्दोषात्मक हिस्से को छोड़ दे। तो यह निर्णय जो है पलविंदर कौर बनाम पंजाब राज्य के मामले में दिया गया। अब अगर हम उदाहरण के माध्यम से इसको समझें तो ये इस बात को स्वीकार करता है कि उसने जो है एक्स की मृत्यु कारित की, लेकिन यहाँ पर उसकी स्वीकृति के दो भाग हैं। पहला भाग तो यह कहता है कि उसने उसकी मृत्यु कारित किया, दूसरा भाग वह कहता है कि उसने जो है ऐसी मृत्यु अपने प्राइवेट डिफेंस के अधीन कारित किया है, अर्थात उसमें अपनी प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार के अधीन उसका जो है मृत्यु कारित किया है। तो यहाँ पर एक जो कथन है पहला वाला, यह तो उसकी मृत्यु कारित किया है तो यह तो उसको दोषी साबित करा देता है, लेकिन जो दूसरा कथन है वह कहता है कि हमने ऐसा जो है अपनी प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार में किया है, तो वह उसको निर्दोष जो है करार देता है। तो यहाँ पर केवल पहले कथन को स्वीकार किया जा रहा जाए और दूसरे कथन को छोड़ दिया जाए तो ऐसा जो है नहीं हो सकता। यही निर्णय पलविंदर कौर बनाम पंजाब राज्य के मामले में दिया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद केवल स्त्री की आंख के आंसुओं के साक्ष्य के आधार पर निर्णीत हुआ? यह बहुत महत्वपूर्ण है, यह कथन पूछ लिया गया है, कई बार पूछा गया है कि ऐसा कौन सा निर्णय था जिसमें जो स्त्री की आंख के आंसू हैं अर्थात उसको रोता हुआ देख करके ही न्यायालय के द्वारा निर्णय दे दिया गया था। यह निर्णय था पलविंदर कौर बनाम पंजाब राज्य का मामला। तो इसमें क्या हुआ था कि एक महिला है, उसके ऊपर अपने पति की हत्या का आरोप लगाया जाता है, लेकिन जो महिला है वह एक्चुअल में उसने अपने पति की हत्या नहीं की थी, बल्कि वहां पर जहर रखा हुआ था और पत्नी ने रखा था और पति उसको गलती से दवा समझकर उसको पी गया था, जिससे उसकी मृत्यु हो गई थी। तो इसीलिए जो है इसमें उसको जो है हत्या के अपराध के लिए दोषी नहीं माना गया। नेक्स्ट है, अन्वेषण अधिकारी के द्वारा साक्षी के परीक्षण में विलंब अपने आप में अभियोजन के वृत्तांत को संदेहास्पद नहीं बनाता है। अन्वेषण अधिकारी से विलंब से परीक्षण के बारे में प्रश्न किया जाना चाहिए। यह निर्णय किस केस में दिया गया था? तो यह निर्णय जो है दिया गया था उत्तर प्रदेश राज्य बनाम सतीश का मामला था और इसमें यह कहा गया कि जो इन्वेस्टिगेशन में जो विलंब हो रहा है उससे अपने आप जो अभियोजन जो है संदेहास्पद नहीं हो जाता, बल्कि इन्वेस्टिगेशन अधिकारी से पूछा जाना चाहिए कि ऐसा जो विलंब है वह क्यों किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त रखने के वचन के अधीन या उससे प्राप्त करने के लिए की गई प्रवंचना के परिणाम स्वरूप प्राप्त जो है जानकारी दिए बिना की संस्वीकृति का जो साक्ष्य के रूप में उपयोग किया जाएगा, यह किस धारा के अंतर्गत सुसंगत है? यह धारा उनतीस के अंतर्गत सुसंगत है। धारा अट्ठाईस को भी देखना जरूरी है, धारा चौबीस का अपवाद है यह। धारा अट्ठाईस के अंतर्गत क्या बताया गया है कि उत्प्रेरणा, धमकी, वचन से पैदा हुआ जो प्रभाव है, किसी व्यक्ति के मन पर जो प्रभाव पड़ा है और उस प्रभाव के दूर हो जाने के बाद अगर कोई संस्वीकृति की जाती है तो वह क्या होगी? सुसंगत होगी। और 24 के अंतर्गत क्या बताया गया है कि अगर कोई संस्वीकृति उत्प्रेरणा, धमकी या वचन के द्वारा कराई जाती है या उसके प्रभाव के अधीन कराई जाती है तो वह सुसंगत नहीं होगी। इसका तात्पर्य यह है कि धारा चौबीस में जो बताया गया है उत्प्रेरणा, धमकी या वचन, अगर उसका प्रभाव समाप्त हो जाता है उसके बाद संस, कोई संस्वीकृति की जाती है तो वह धारा अट्ठाईस के अंतर्गत सुसंगत होगी। और धारा उनतीस में क्या बताया गया है कि अगर कोई संस्वीकृति जो कि अन्यथा सुसंगत है तो इसलिए वह विसंगत नहीं हो जाएगी कि वह गुप्त रखने के वचन के अधीन या नशे की स्थिति में या झूठ बोलकर अर्थात प्रवंचना के माध्यम से या किसी ऐसे प्रश्न के उत्तर के रूप में प्राप्त की जाती है जिसे देने के लिए वह वो जो है आबद्ध नहीं था, या उसको कोई चेतावनी दिए बिना अगर वो जो है संस्वीकृति प्राप्त की जाती है तो वह जो है सुसंगत होगी, लेकिन उसका जो है अन्यथा वह विसंगत नहीं होनी चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वयं से बात करते भी संस्वीकृति हो सकती है। संस्वीकृति को किसी अन्य व्यक्ति को सूचित किया जाना आवश्यक नहीं है, यह किस मामले में निर्धारित किया गया था? यह साहू बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का मामला है, इसी मामले में निर्धारित किया गया था। इसका तात्पर्य यह है कि एक व्यक्ति ए है और यह इसको बड़बड़ाने की आदत है, अर्थात यह अपने आप में ही बोलता रहता है कुछ न कुछ, और इसी दौरान वह बड़बड़ाते हुए अपने अपने जो अपराध हैं उसको स्वीकार कर लेता है, अर्थात यह बोलता है कि मैंने उसको इस तरह से मारा, ठीक किया मार दिया, वो हमको बहुत परेशान किए हुए था। तो यहाँ पर जो स्वयं से बात कर रहा है और बात करते हुए बड़बड़ाते हुए कोई अपने अपराध को स्वीकार कर लेता है और उस स्वीकृति को कोई व्यक्ति सुन लेता है, तो ऐसी जो संस्वीकृति है क्या होगी, सुसंगत होगी। इस केस में कहा गया तो साहू बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का मामला है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये सारे मामले ऐसे हैं कि आपको अगर ध्यान है मेंस में इसका जिक्र करते हैं तो उसका बहुत अच्छा उत्तर माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई संस्वीकृति अन्यथा सुसंगत हो तो वह किन परिस्थितियों में असंगत हो जाएगी? अर्थात अन्यथा सुसंगत से तात्पर्य है कि किसी अन्य धाराओं में इस अधिनियम की, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किसी अन्य धाराओं में वह विसंगत नहीं है, तो वह अन्यथा सुसंगत है। तो केवल इस कारण से वह विसंगत नहीं हो जाती कि वह गुप्त रखने के वचन के अधीन प्राप्त किया गया है, शराब के नशे के अधीन प्राप्त किया गया है, ऐसे प्रश्नों के उत्तर में दी गई थी जिसका उत्तर देना अभियुक्त के लिए आवश्यक नहीं था। तो इन सभी परिस्थितियों में अगर कोई संस्वीकृति की जाती है तो यह क्या होगी, सुसंगत होगी। यहाँ पर पूछा गया है कि असंगत होगी, तो इनमें से किसी भी मामले में वह असंगत नहीं होगी। नेक्स्ट है, जब अभियुक्त की संस्वीकृति सीआरपीसी की धारा 164 में निहित रीति से रिकॉर्ड नहीं की गई है, वहां मजिस्ट्रेट का मौखिक साक्ष्य यह सिद्ध करने के लिए ग्राह्य नहीं है कि इस प्रकार संस्वीकृति की गई है, तो यह किस केस में निर्धारित किया गया था? तो यह उत्तर प्रदेश राज्य बनाम सिंघाड़ा सिंह का मामला है, इसी में निर्धारित किया गया था। तो सिंघाड़ा सिंह का जो केस है यह बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसे याद रखना चाहिए क्योंकि यह जो है सीआरपीसी की धारा 164 से भी संबंध रखती है और यहाँ पे जब 164 से कोरिलेट किया जाता है उसके बाद जो है आपको एक कंफ्यूजन की स्थिति पैदा हो जाती है। इसलिए उत्तर प्रदेश राज्य बनाम सिंघाड़ा सिंह का जो केस है इसमें क्या कहा गया कि संस्वीकृति लिखने से पहले 164 की जो सीआरपीसी की प्रक्रिया है उसका पालन किया जाना आवश्यक है। अर्थात अगर कोई संस्वीकृति कर रहा है व्यक्ति तो उसको यह जो है चेतावनी दिया जाना चाहिए कि वह संस्वीकृति करने हेतु बाध्य नहीं है, अगर वह संस्वीकृति करता है तो वह उसके विरुद्ध साक्ष्य के रूप में ग्राह्य होगी। तो यही जो निर्णय है उत्तर प्रदेश राज्य बनाम सिंघाड़ा सिंह के मामले में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यायिकेतर संस्वीकृति का प्रावधान भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो न्यायिकेतर संस्वीकृति के बारे में प्रावधान जो है धारा 29 के अंतर्गत दिया गया है भारतीय साक्ष्य अधिनियम में। अब न्यायिकेतर संस्वीकृति होती क्या है तो इसको समझना है तो संस्वीकृति जो है दो प्रकार की होती है। पहली क्या होती है, न्यायिक।
न्यायिक से तात्पर्य है यह न्यायिक प्रक्रिया के दौरान किसी मजिस्ट्रेट से या किसी न्यायिक अधिकारी से, न्यायाधीश से की जाती है। और दूसरी होती है न्यायिकेतर। तो न्यायिकेतर संस्वीकृति क्या होती है कि न्यायालय से भिन्न किसी व्यक्ति से, अर्थात वह अपने दोस्त से, स्वयं से या अन्य अपने परिवारजन से किसी से भी की जा सकती है, उसे न्यायिकेतर संस्वीकृति कहा जाता है। तो यह जो है धारा उनतीस के अंतर्गत निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन ए, न्यायिकेतर संस्वीकृति यदि स्वैच्छिक है तो अन्य साक्ष्यों के साथ विश्वसनीय हो सकती है। यह कथन सही है। कारण इसका यह है कि न्यायिकेतर संस्वीकृति साक्ष्य का एक कमजोर सूत्र है। तो कथन और कारण यहाँ पर दोनों सही हैं और कारण जो है वह कथन का सही स्पष्टीकरण है। इसलिए कि न्यायिकेतर संस्वीकृति जो होती है, अर्थात जो न्यायालय से भिन्न किसी व्यक्ति के समक्ष संस्वीकृति की जा रही है, वह विश्वसनीय बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन वह विश्वसनीय तभी है जबकि वह अन्य साक्ष्यों के साथ उसको कोरिलेट किया जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर पहला विकल्प सही होगा। नेक्स्ट है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 30 के अधीन एक अभियुक्त की संस्वीकृति सह अभियुक्त के विरुद्ध किस तरह से प्रयुक्त हो सकती है? तो यह जो है संपोषक साक्ष्य के रूप में प्रयुक्त हो सकती है। संपोषक साक्ष्य से तात्पर्य है कि ए एक व्यक्ति है और बी है, इन दोनों का ही विचारण जो है संयुक्त रूप से किया जा रहा है एक्स नामक अपराध के लिए। ये कहता है कि मैंने और बी ने मिल करके जो है अपराध किया है, तो यहाँ पर इसका जो कथन है वह बी के विरुद्ध जो है संपोषक साक्ष्य के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। नेक्स्ट है, एक अभियुक्त की संस्वीकृति दूसरे सह अभियुक्त के विरुद्ध किस धारा के अधीन सुसंगत होती है? तो धारा 30 के अधीन सह अभियुक्त की संस्वीकृति के बारे में प्रावधान किया गया है। और सह अपराधी के संदर्भ में प्रावधान जो है या सह अपराधी की संस्वीकृति के बारे में प्रावधान जो है वो भी देख लेना है, तो वह धारा 133 के अधीन किया गया है। तो उसको हम आगे देखेंगे। तो सह अभियुक्त धारा 30 के अंतर्गत और सह अपराधी धारा 133 के अंतर्गत। तो सह अपराधी से तात्पर्य क्या है कि जब एक या अधिक लोग मिल करके अपराध करते हैं, और सह अभियुक्त से तात्पर्य क्या है कि उनका एक साथ विचारण हो रहा है। अगर एक से अधिक व्यक्तियों का विचारण एक साथ होता है तो उनको सह अभियुक्त कहा जाता है। अब धारा जो है 30 पर दो दृष्टांत हैं और दोनों ही दृष्टांत आपको प्री के साथ साथ मेंस में कई बार पूछे गए हैं। कई बार से या आप इस तरह से समझें कि लगभग हर परीक्षा में उसको पूछ लिया जाता है, खास करके मेंस में। प्री में तो मैक्सिमम संभावना रहती ही है। और दो यहाँ पर दृष्टांत उसमें दिए गए हैं। तो दृष्टांत हम देखते हैं कि क और ख का संयुक्त विचारण हो रहा है। तो अगर इस पे प्रश्न आपको दिया जाता है तो यही प्रश्न आपको, यही जो कथन है इसी को पकड़ना है कि क और ख का संयुक्त विचारण किस लिए हो रहा है कि ग की हत्या उन्होंने किया है।
और यह सिद्ध हुआ है कि क ने यह संस्वीकृति की थी कि मैंने और ख ने मिलकर के ग की हत्या की थी, तो यह जो कथन है, यह संस्वीकृति है, वह कहाँ पर कहाँ तक सुसंगत होगी। तो यह न्यायालय जो है इस संस्वीकृति को ख के विरुद्ध विचार में ले सकता है। अगर यह संयुक्त विचारण नहीं हो रहा होता, अर्थात ग की हत्या के लिए केवल क का विचारण हो रहा होता और क कहता कि मैंने तो हत्या किया ही लेकिन हमारे साथ ख भी था, तो उसका जो कथन है वह ख के विरुद्ध विचार में नहीं लिया जा सकता था। यहाँ पर दूसरा विकल्प सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णित किया कि सह अपराधी की संस्वीकृति बहुत कमजोर प्रकार का साक्ष्य है और इसे जो है दोषसिद्धि का आधार नहीं बनाया जा सकता। ये कश्मीरा सिंह का केस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें यह जो है यही निर्णय दिया गया था कि जो सह अभियुक्त होते हैं उनकी जो संस्वीकृति होती है ये कमजोर साक्ष्य होती है और केवल इसी के आधार पर दोष सिद्धि नहीं दी जानी चाहिए। नेक्स्ट है, साक्ष्य विधि में एक मुकरी हुई संस्वीकृति, तो मुकरी हुई संस्वीकृति से प्रत्याहारी संस्वीकृति भी कहा जाता है, तो इस नाम से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो प्रत्याहारी संस्वीकृति है, इसका तात्पर्य है कि कोई व्यक्ति एक बार न्यायालय के समक्ष संस्वीकृति किया, अपराध को स्वीकार किया, बाद में जब विचारण के दौरान दूसरे बार उसको न्यायालय में हाजिर किया जाता है तो अपनी जो पूर्व संस्वीकृति थी उससे मुकर जाता है। तो ऐसी स्थिति में वह जो मुकरी हुई संस्वीकृति है उससे वह उसका क्या महत्व है, तो इस पर विश्वास किया जा सकता है, लेकिन न्यायालय के द्वारा इसकी अन्य तथ्यों व साक्ष्यों के साथ संपुष्टि आवश्यक है। इसका अर्थ यह है कि अगर एक अवसर पर क्वेश्चन है, अ और ब को स की हत्या के लिए संयुक्त रूप से विचारित किया गया और अभियुक्त अभिकथित रूप से एक षड्यंत्र के अनुसरण में जो है हत्या की जाती है, तो ऐसी स्थिति में वहां पर जो ब की संस्वीकृति है जो कि संयुक्त विचारण के दौरान की जा रही है उसका क्या जो है प्रभाव होगा, क्या महत्व होगा। तो यहाँ पर आपको षड्यंत्र पूछा गया है, तो षड्यंत्र के साथ साथ धारा 10 भी विकल्प में है और 30 भी विकल्प में है। तो 30 के तहत सह अभियुक्त की संस्वीकृति और धारा 10 को देखेंगे Evidence act की, तो उसके अंतर्गत क्या है, तो उसमें जो है षड्यंत्र के अनुसरण में अगर कोई कार्य किया जाता है तो उसको विचार में लिया जा सकता है, क्योंकि सामान्य परिकल्पना के बारे में षड्यंत्रकारी के द्वारा अगर कोई बात की जाती है, कही जाती है, लिखी जाती है, तो वह जो है सुसंगत होगी। तो इसलिए यहाँ पर चौथा विकल्प जो है यह सही होगा। नेक्स्ट है, स्वीकृतियां स्वीकृत विषयों का निश्चायक सबूत नहीं है, लेकिन वह क्या कर सकती हैं, विबंध कर सकती हैं। ऐसा प्रावधान कहाँ दिया गया है, यह धारा 31 के अंतर्गत दिया गया है। और विबंध के बारे में प्रावधान कहाँ किया गया है, तो धारा 115 और 116 के अंतर्गत दिया गया है।
नेक्स्ट है, मृत्युकालिक घोषणा का प्रावधान भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो धारा 32 में जो बहुत सारे खंड हैं, अर्थात उसमें आठ खंड बताए गए हैं, लेकिन जो पहला खंड है इसी के अंतर्गत जो है मृत्युकालिक कथन के बारे में प्रावधान किया गया है। अब मृत्युकालिक कथन इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अब जितना कि भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ, दो सौ निन्यानवे और धारा तीन सौ जितना इंपॉर्टेंट ये है उसी उतना ही इंपॉर्टेंट evidence act के अंतर्गत धारा बत्तीस है। यहाँ से बहुत प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, वह केस के ऊपर आधारित होते हैं, प्रॉब्लम बेस्ड होते हैं, सेक्शन बेस्ड होते हैं। तो इसलिए यहाँ से हम कई सारे प्रश्नों को देखेंगे, आप उन सभी प्रश्नों को ध्यानपूर्वक देखिए, हल कीजिए और उसको जो है समझिए। आइए प्रश्न देखते हैं। तो इसमें मृत्युकालिक कथन के आवश्यक तत्व क्या क्या हैं, सबसे पहले तो यही जान लेना है। तो धारा बत्तीस का जो पहला खंड है जिसमें मृत्युकालिक कथन की परिभाषा दी गई है, तो उसमें क्या बताया गया है कि जब कोई कथन किसी व्यक्ति के द्वारा अपनी मृत्यु के बारे में, अपनी मृत्यु के बारे में किया जा रहा है, दूसरे की मृत्यु के बारे में नहीं। दूसरी बात है कि संव्यवहार की उस परिस्थिति में किया जा रहा है जिसमें मृत्यु हुई हो। तीसरी बात यह है कि फलस्वरूप उसकी मृत्यु होना आवश्यक है, अगर वह मृत्यु नहीं होती है तो ऐसा जो कथन है वह मृत्युकालिक कथन नहीं माना जाएगा। तो यह अगर तीन बातें वहां पर साबित हो जाती हैं तो वहां पर जो कार्यवाही की प्रकृति अर्थात जो संव्यवहार की प्रकृति है वह सिविल है या दांडिक है, इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, वह सिविल भी हो सकती है और दांडिक भी हो सकती है। और मृत्युकालिक जो कथन है वह मृत्यु की आशंका में किया जाए ऐसा कोई आवश्यक नहीं है। तो यह चार पांच बातें हैं, यह मृत्युकालिक कथन के लिए आवश्यक हैं, इसी इन्हीं बातों को साबित किया जाता है। लेकिन अब इसमें भारतीय विधि के अंतर्गत यह है, इंग्लैंड की विधि के में इसमें कुछ अंतर है। तो जैसे वहां पर आशंका होना आवश्यक है, कार्यवाही की प्रकृति केवल दांडिक होनी चाहिए और मृत्यु अगर नहीं होती है तो उसके अर्थ का कथन का कोई अर्थ नहीं होगा। लेकिन अगर हमारे यहाँ क्या है कि मृत्यु नहीं होती है तो उसका जो कथन है धारा एक सौ सत्तावन के अंतर्गत संपोषक साक्ष्य के रूप में सुसंगत होता है। तो यही जो बातें हैं इसमें आवश्यक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा बत्तीस एक के अंतर्गत किया गया जो कथन है वह किसका कथन है या किस प्रकार से सुसंगत है। तो ऐसे व्यक्तियों का कथन होता है जो कि मर चुके हैं या साक्ष्य देने के लिए असमर्थ हो गए हैं या उनकी जो हाजिरी है न्यायालय में अत्यधिक विलंब या व्यय के बिना प्राप्त नहीं की जा सकती, तो ऐसे सभी व्यक्तियों का जो कथन है वह सुसंगत होता है। नेक्स्ट है, मृत्युकालिक कथन को साक्ष्य में ग्राह्य होने के लिए यहाँ पर कौन सा जो आवश्यक तत्व नहीं है कि ऐसा कथन करने वाले की मृत्यु के कारण से जो है संबंधित होना चाहिए जो कथन है, यह बिल्कुल सही है। दूसरा है कि कथन करने वाले व्यक्ति को उसकी मृत्यु की प्रत्याशंका थी। तो मृत्यु की आशंका हो या नहीं हो, ऐसा कोई वहां पर जरूरी नहीं है, उसको आशंका हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। तो यहाँ पर आवश्यक नहीं है पूछा गया है, तो यह दूसरा वाला ही आवश्यक नहीं है। तीसरा है कि ऐसा कथन संव्यवहार की किसी परिस्थिति में किया गया हो जिसमें मृत्यु हुई है, तो यह जो है तीसरा भी सही है, लेकिन यहाँ पर दूसरा जो कथन है वही आवश्यक नहीं है। नेक्स्ट है कि एक घायल व्यक्ति स्वयं थाने गया और एफआईआर दर्ज कराई, उसके बाद जो है क्रय की मृत्यु है उन्हीं सूचना रिपोर्ट में अंकित चोटों के कारण हो गई। तो ऐसी जो एफआईआर की जो रिपोर्ट उसने दर्ज कराई थी वह क्या होगी, तो वह जो है मृत्युकालिक घोषणा के रूप में सुसंगत होगी एफआईआर। क्यों? क्योंकि वहां पर जो एफआईआर उसने लिखाया है और उस एफआईआर में जो उसने चोट का वर्णन किया है उसी चोट के कारण उसकी मृत्यु होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन अनुसृत साक्ष्य के नियम का अपवाद नहीं है? तो अनुसृत साक्ष्य के नियम का अपवाद के अंतर्गत मृत्युकालिक घोषणा है, रेस जेस्टे है और संस्वीकृति है, लेकिन विशेषज्ञ की राय जो है वह अनुसृत साक्ष्य के अंतर्गत नहीं आता। अब अनुसृत साक्ष्य होता क्या है? अनुसृत साक्ष्य तात्पर्य है ये है, ए ने बी को कुछ बात बताई और बी जाकर के गवाही देता है। तो जो बी गवाही दे रहा है इसने स्वयं उस घटना को महसूस नहीं किया है, उसको फेस नहीं किया है, बल्कि जिसने उस घटना को फेस किया है, जो उस अपराध का पीड़ित व्यक्ति है, उससे उसकी जो बात है वो सुनता है और सुनने के बाद न्यायालय को बताता है। यही क्या है, अनुसूत साक्ष्य है। अब मृत्युकालिक घोषणा में क्या होता है कि जो कथन करने वाला व्यक्ति ए है, इसने जो है अपनी बातें बी को बता दिया और बताने के बाद यह मर गया। अब ये तो मर गया, अब यह न्यायालय के समक्ष तो हाजिर नहीं हो सकता जो है बताने के लिए, इसलिए ये इसका जो कथन है वह बी के द्वारा बताया जाता है। तो यह क्या है, अनुसृत साक्ष्य है। रेस जेस्टे क्या है, एक ही संव्यवहार का भाग। जैसा कि हमने इसको बताया था जब रेस जेस्टे हम पढ़ रहे थे, तो उसमें एक एक चक्र की तरह होता है। इसके अंतर्गत क्या होता है कि चार पांच घटनाएं हैं। जैसे एक दंगा हुआ है, तो दंगा में कुछ लोग पत्थर फेंक रहे हैं, कुछ लोग संपत्ति जला रहे हैं, कुछ लोग कुछ चीजें लूट रहे हैं। तो इसका मूल कारण क्या है, दंगा है। अगर दंगा नहीं हुआ होता तो यह सारी घटनाएं एक साथ नहीं हुई होती हैं। तो यहाँ पर जो एक व्यक्ति है वह वह जो है उसी संव्यवहार का भाग जो है उसी का हिस्सा रहा है, तो वह जाकर के न्यायालय में वह गवाही दे सकता है। संस्वीकृति के मामले में भी यही होता है कि संस्वीकृति में एक व्यक्ति है वह किसी अन्य व्यक्ति एक्स से अपना अपराध स्वीकार कर रहा है और एक्स जाकर के कोर्ट में गवाही दे रहा है। तो लेकिन विशेषज्ञ की जो राय होती है, विशेषज्ञ जो है वह स्वयं जाकर न्यायालय में अपनी गवाही देता है। नेक्स्ट है, मृत्युकालिक कथन किस मामले में ग्राह्य होता है? तो धारा बत्तीस एक जब देखेंगे तो उसी के अंतर्गत स्पष्ट कर दिया गया है कि कार्यवाही की जो प्रकृति है वह कैसी भी हो सकती है, अर्थात वह दीवानी भी हो सकती है और दांडिक मामले भी हो सकती है। तो सिविल और आपराधिक इन दोनों ही मामलों में मृत्युकालिक कथन जो है वह क्या होता है, ग्राह्य होता है।
नेक्स्ट है, आवश्यकता का नियम भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत ग्राह्य है? तो धारा 32 के अंतर्गत आवश्यकता का नियम ग्राह्य है। इसको कैसे समझेंगे कि ए एक व्यक्ति है, इसने अपना कथन बी से किया और बी करने के बाद यह इसकी मृत्यु हो गई। अब मृत्यु हो गई तो इसका कथन साबित करने के लिए यहाँ पर बी को ही बुलाया जाएगा। यह एक समय की आवश्यकता है, क्योंकि ए तो मर गया, अब वह तो आ नहीं सकता, तो उसका कथन साबित करने के लिए यह आवश्यक है कि कथन को जो है बी वहां पर न्यायालय में पहुंचे। इसे ही आवश्यकता का सिद्धांत कहा जाता है। नेक्स्ट है, मृत्युकालिक घोषणा का जो प्रारूप है वह प्रारूप का क्या महत्व है? यह बिल्कुल महत्वहीन है, अर्थात मृत्युकालिक घोषणा के लिए यह जरूरी नहीं है कि वह किसी प्रारूप के अंतर्गत की जाए, अर्थात वह प्रश्न उत्तर के रूप में की जाए या लिखित रूप से हो, मौखिक रूप से हो या कैसे हो। तो मृत्युकालिक कथन कई प्रकार से हो सकता है, जैसे वह लिखित रूप में हो सकता है, मौखिक हो सकता है, अंशतः लिखित, अंशतः मौखिक, संकेत के द्वारा या संप्रेषण के किसी भी तरीके से, जिससे कि यह पता चल सके कि वह जो बात कह रहा है वह समझ आ सकती है। तो निर्भया का मामला आप देखिए, आर बनाम अब्दुल्ला का केस देखिए, तो यह सब क्या है? यह जो है संकेतों के द्वारा। निर्भया मामले में जो पीड़िता लड़की थी उसने जो है इशारों के माध्यम से ही काफी चीजें बताई थी अपराध के बारे में, तो वह भी जो है मृत्युकालिक कथन माना गया था। नेक्स्ट है, साक्ष्य की स्वीकार्यता से संबंधित अनिवार्य नियम कहाँ दिया गया है? तो धारा 32 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट है, मृत्युकालिक कथन भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत सुसंगत होने के लिए यह किसके समक्ष होना चाहिए? तो यहाँ पर ऐसा कोई भी उपबंध नहीं किया गया है कि वह केवल न्यायालय के समक्ष हो या किसी सामान्य व्यक्ति के समक्ष हो, तो वह मजिस्ट्रेट के समक्ष, पुलिस से, डॉक्टर से या किसी प्राइवेट व्यक्ति से, इनमें से किसी भी व्यक्ति के समक्ष अगर ऐसा कथन किया जाता है तो वह क्या होगा? सुसंगत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद है जो कि मृत्युकालिक घोषणा से संबंधित है? तो मृत्युकालिक घोषणा से संबंधित बहुत सारे केस हैं और उसको हम देखेंगे कि इसमें से कौन-कौन से जो केस हैं वह मृत्युकालिक घोषणा से संबंधित हैं। तो इस मामले में, इस विकल्प में जो है क्वीन इम्प्रेस बनाम अब्दुल्ला का जो मामला है यह धारा 32 अर्थात मृत्युकालिक कथन से संबंधित है और इस पे बहुत सारे अन्य मामले हैं जिनमें बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण डिसीजन दिए गए हैं जो कि मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो अब हम देखते हैं इन जो केस हैं इनके अंतर्गत कौन-कौन सी बातें या कौन-कौन से सिद्धांत बताए गए। तो क्वीन इम्प्रेस बनाम अब्दुल्ला का सबसे पहले हम देखते हैं इसमें क्या बताया गया था। तो इसमें इशारों के द्वारा किया गया कथन को मृत्युकालिक घोषणा के रूप में मानने, मान लिया गया। इसमें हुआ क्या था कि एक महिला थी, उसकी गला रे, रेत दिया गया था। गला रेतने के बाद वह बोलने में असमर्थ हो गई और उससे यह पूछा गया कि तुम्हारे इस ऊपर जो हमला किया है वह कौन था। तो इशारों में जब वहां पर अब्दुल्ला का नाम लिया जाता है तो वह हाँ में हाथ को हिलाती है, इशारा करती है और उसका यह इशारा किया जाना यह मान लिया जाता है कि मृत्युकालिक कथन। उसके बाद वह लड़की मर जाती है तो उसका कथन मृत्युकालिक कथन मान लिया जाता है और अब्दुल्ला को उसके कथन का हत्या का दोषी माना जाता है। अन्य जो बहुत महत्वपूर्ण केस है उसमें पहला नाम खुशाल राव बनाम स्टेट ऑफ बॉम्बे का आता है। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि मृत्युकालिक कथन की पुष्टि आवश्यक नहीं है और केवल मृत्युकालिक कथन के आधार पर दोष सिद्धि की जा सकती है। अर्थात कोई व्यक्ति है वह कथन करने के बाद मर जाता है तो उसके कथन को अन्य साक्ष्यों के साथ संपुष्ट किया जाना आवश्यक नहीं है, एकमात्र उसका कथन है और उसी कथन के आधार पर ही दोष सिद्ध किया जा सकता है। अब्दुल गनी बनाम एम्परर का केस है, नारायण सिंह बनाम बिहार राज्य का मामला है। इसके अलावा पाकला नारायण स्वामी बनाम एम्परर का जो केस है, लॉर्ड एटकिन ने जिसमें निर्णय दिया था, तो इसमें क्या कहा गया कि जो कथन है वह ऐसे समय भी किया जा सकता है जबकि मृत्यु का कोई कारण पैदा न हुआ हो, अर्थात मृत्यु की कोई आशंका ही न हो, मृत्यु का कोई कारण ही पैदा न हो और चाहे मृतक को यह आशंका ही हो या न हो कि उसको मार दिया जाएगा, और ऐसे समय में भी वह अगर कथन कर देता है अपने मृत्यु के बारे में, तब भी वह कथन क्या होगा, मृत्युकालिक कथन होगा। अब एक बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण केस है शारदा विरधी चंद का। यह जो है इसके अंतर्गत क्या होता है कि कुछ सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था, इसे पंचशील सिद्धांत या पांच सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था, जिसके तहत जो है किसी मृत्युकालिक कथन को साबित किया जा सकता है। तो इसमें क्या था कि इसके आप किताब से इसके फैक्ट जो है उनको पढ़ लीजिएगा। उसमें होता यह है कि एक महिला विवाहिता है, वह अपने ससुराल में रहती है, उसको प्रताड़ित किया जाता है और वह अपनी जो प्रताड़ना है उसको चिट्ठी के माध्यम से अपनी भाभी को बताई रहती है। तो बाद में उसकी जो प्रताड़ना के कारण मृत्यु हो जाती है, तो वह जो चिट्ठी लिखी हुई रहती है तो उस चिट्ठी के द्वारा जो है उस चिट्ठी में जो कथन किया गया है, जो बातें लिखी गई हैं, उसको उसका मृत्युकालिक कथन माना गया। तो इस केस में सबसे जो महत्वपूर्ण बात यह बताई गई थी कि धारा 32 के अंतर्गत न केवल मानव वध आते हैं बल्कि आत्महत्या भी शामिल है। अर्थात अगर कोई व्यक्ति अपने मृत्यु के बारे में कथन करने के बाद आत्महत्या कर ले रहा है तो उसका जो कथन है वह मृत्युकालिक कथन होगा और उसने जिस व्यक्ति का नाम लिया है वह उसके लिए जिम्मेदार होगा। और जहां मुख्य साक्ष्य कथन एवं मृतक द्वारा लिखे पत्र हों जो सीधे उसकी मृत्यु से संबंधित हो, तो ऐसी स्थिति में वह कथन धारा 32 के अंतर्गत आएगा और ग्राह्य होगा और समय की दूरी इसे असंगत नहीं बना देगी। जैसे उसने जो है चार महीना पहले ही यह कथन करके यह बता दिया गया था कि हम हमको जो है ससुराल में बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया जा रहा है, हमारा यहाँ पर जीना संभव नहीं है, और ये सब बातें बता करके वो आत्महत्या कर लेती है और दो महीना बाद, चार महीना बाद जब भी उसका लेटर प्राप्त होता है तब भी, भी वह मृत्युकालिक कथन के रूप में उसके कथन को माना जाता है और कहा जाता है कि समय की जो दूरी है चार महीने की वह उसके कथन को असंगत नहीं बनाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार से यह तीसरा पार्ट हमने समाप्त किया और पूरी उम्मीद है, पूरा विश्वास है कि आपको जो हमारी ये सीरीज है ये पसंद आ रही होगी और आपकी जो तैयारी है एक बेहतरीन मुकाम पर इसके माध्यम से आप पहुंचा सकते हैं। पूरे बेयर एक्ट को आप इसके माध्यम से कवर कर सकते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप वीडियो को देखिए, इसको शेयर कीजिए, चैनल पर बने रहिए और उसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।